हेलो एवरीवन तो आज मैं जा रही हूँ ramojifilmcity जो कि है Hyderabad के आउटस्कर्ट्स में। तो यहाँ आपको सबसे पहले बता दूँ कि ramojifilmcity की जो टाइमिंग है, आपको टिकट्स लेना होता है and it ends at 2 P M. तो 2 पी एम से पहले ही मैं वहाँ पहुँच गई, काफ़ी लेट थी मैं। ये रहा ramojifilmcity, यहाँ काउंटर पे आपको लेना होता है ticket. I took my ticket. अब टिकट लेने के बाद आपको बस का वेट करना होता है। So first the check in, check in करवाने के बाद आप यहाँ आना होता है जहाँ पे आपको बसेस मिलती है। सो बसेस के दो कैटेगरीज है, AC bus and non AC bus. तो सिंस मैं बहुत ज़्यादा लेट ऑलरेडी थी तो हमें मिला है नॉन एसी बस, बट, अ, क्योंकि मौसम आज बढ़िया था तो कोई वैसे दिक्कत नहीं हुई। तो मैं बस में बैठ गई। आप देख सकते हो कि ये लास्ट में, क्योंकि लेट आई थी, बैठी थी, तो बहुत कम लोग थे। ये मैं अपना टिकट फ्लॉन्ट करते हुए, चलो अब चलते हैं टूर पे। तो ये बस आपको ले जाएगी क्योंकि अंदर ना आप बिना बस के नहीं जा सकते हो। बहुत ज़्यादा एकर्स में ramojifilmcity 670 acres to be precise, इतने ज़्यादा एकड़ में ramojifilmcity, अ, फैला हुआ है। क्योंकि ramojifilmcity का जो एरिया है 670 एकर्स में स्प्रेड है, तो आपको बस से ही जाना होगा। और बस से बाहर का जो व्यू है आपको लगेगा कि आप तो दूसरे ही शहर, दूसरे ही देश आ गए हो। इतनी हरियाली, इतने पेड़ पौधे और इतना क्लीन, इतना बढ़िया लग रहा था बैठ के। बाहर मुझे लगा 5-7 मिनट में पहुँच जाऊँगी, बट ऐसा कुछ नहीं था। Almost half an hour bus ride करते हुए आगे पहुँचे, जहाँ पे एंट्रेंस, अ, दिखा कि ramojifilmcity का एंट्रेंस आ गया है। वहाँ एंटर करने के बाद आप एकदम ऑस्ट्रक हो जाओगे। वाई सो? क्योंकि अंदर जो सेटअप्स है ना वो इतने शानदार हैं, इतने खूबसूरत हैं, उनको आप देख के आपको इतना अच्छा लगेगा। साथ-साथ आप देखोगे कि इधर ना अंदर में होटल्स भी है। तो ये होटल्स बेशक इसलिए होंगे क्योंकि जब भी कोई मूवी की शूटिंग हो रही होगी तो आपके जो स्टार्स होते, देखो एंट्रेंस आ गया है ना, तो इसके बाद आप देख रहे हो इतनी ज़्यादा कलाकारी, इतनी ज़्यादा कलरफुल है इनसाइड, तो बहुत ही सुंदर लग रहा था, बहुत ही ज़्यादा सेटअप्स देख रहे हो, इतने सुंदर सुंदर सेटअप्स है। तो यहाँ ना, अ, बहुत सारे अलग अंदर के रेस्टोरेंट्स भी हैं, रेस्टोरेंट हैं, होटल्स हैं। वो इसलिए होते होंगे कि जब भी शूटिंग होती है तो स्टार्स अब रुकेंगे कहाँ, और रोज़, अ, स्केड्यूल हेक्टिक हो सकता होगा, तो उनको यही रहना होगा, ऐसा मैं सोच रही हूँ, बट यही शायद होता होगा। अब देखो अंदर कितने ज़्यादा पिलर्स, वर्क, हर एक पॉइंट, हर एक नज़ारा ऐसा लग रहा था कि वो कोई शूटिंग स्पॉट ही होगा। इतना बढ़िया, इतना ज़्यादा। नीचे उतरते टाइम तो मुझे ऐसा लगा कि हर जगह फ़ोटो ले लूँ। अब टाइमिंग्स का क्योंकि रिस्ट्रिक्शंस होता है और फ़ोन की भी स्टोरेज का समस्या होता है तो फिर ज़्यादा फ़ोटोज़ वीडियोस तो नहीं ले पाई, फिर भी जितने मेरे फ़ोन में जान थी, जितने मेरे फ़ोन की हिम्मत थी, उतनी फ़ोटोज़ वीडियोस तो मैंने रख ही ली है। तो आगे बढ़ते हैं। अभी भी अभी भी देख रहे हो, अभी भी यहाँ ना रास्ता ख़त्म नहीं हुआ। तो आप पैदल तो बिल्कुल चल के नहीं आ सकते हो, क्योंकि एरिया बहुत दूर दूर तक फैला हुआ है। बच्चों के लिए सेक्शंस, अलग सेक्शंस, इंटीरियर, इतना कलरफुल दुनिया है। ये आपको अंदर ramojifilmcity के अंदर आके ही आपको पता चलेगा। अंदर बसेस वगैरह थे, अब यहाँ पे इन्होंने स्टॉपेज किया और मैं अपना वीडियोस लेना शुरू की। वीडियोस लिया, फोटोज़ लिए ढेर सारे। इसी के साथ आगे बढ़ी। आगे क्या था ना कि इनका शोज़ है अंदर में। तो सबसे पहले जो शो मैंने देखा वो था कि आ, नहीं, उससे पहले ना यहाँ शूटिंग चल रही थी, तो वो मैंने नहीं रुक के देखा क्योंकि एक्टर एक्ट्रेस मुझे समझ नहीं आ रहे थे। तो सबसे पहले आई लाइट एक्शन कैमरा ये करके शो था, और अंदर ना आपको फ़ोन अलाउड नहीं है तो आप फुटेज नहीं ले सकते हो। फिर भी मैंने एक दस सेकेंड का फुटेज निकाल लिया था कि आपको दिखा सकूँ। इतनी बढ़िया थी, इतना बढ़िया था अंदर। इसके आगे वंस इट वाज डन, फिर अगेन मैंने अपनी वीडियोस निकाली, फोटोज़ दिए। और अभी शूटिंग वाले एरिया में देख रहे हो कितने लोग खड़े हैं, देख रहे हैं कि क्या है। इधर ही मैंने हीरोइन को भी स्पॉट किया था। हीरोइन मुझे उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं लगी क्योंकि बहुत ज़्यादा मेकअप था। बट इसी के साथ आगे मैं बढ़ी, वहाँ पे आज का डे का मुझे बहुत ही प्यारा चीज़ लगा, वो था कि आप ना आ, अंदर जाओगे तो आपके लिए एक बोट आएगी और आपको बहुत ही शानदार एक्सपीरियंस देगी। तो इसी के साथ आप अक्षरधाम यदि गए हो तो आप देखे होगे बोट में बैठते हो पूरा बताते हैं। तो मुझे मेरा तो एक्सपीरियंस अक्षरधाम का ही था। उसके आगे आगे आ, आप जब बैठोगे बोट में तब आपको पता चलेगा कि इतना शानदार एक्सपीरियंस, इतना शानदार एक्सपीरियंस। तो मैं वेट कर रही थी कब आ जाए, इतने लोगों की भीड़ थी। So it was a great experience overall. अब आई बोट, अब मैं वहाँ गई, अपना वेट कर रही थी, वो तो हमारी नहीं थी। आगे आगे आगे, तो अब बोट आई। बोट आने के बाद मैं भी, मैंने इंश्योर किया था कि पहला वाला सीट मिले और वैसा ही मिल गया। उसी के साथ आगे बढ़े, मैंने तो पूरी की पूरी यहाँ का शूट कर लिया।
अंदर शानदार लाइट शोज़ के साथ आपको पूरी व्यू मिलेगी, जिसमें आप देखोगे हर तरीके का आर्ट वर्क, चाहे वो अलादीन की शो हो या हॉरर हो, थ्रिलर हो, कॉमेडी हो, कुछ भी हो। ना इतनी अच्छा, इतना बढ़िया सुंदर सा सेटअप के साथ आप ये पूरा बोट राइड करोगे। और बोट राइड में आप देखोगे अलग-अलग तरीके के इंटीरियर्स हैं और आप बहुत ज़्यादा amazing experience, this will be one of the life time kind of experience. ये आपको अपने एक्सपीरियंस में फील होगा कि अंदर वाकई कमाल का लाइटिंग्स, शोज़, आपको लगेगा आप अलग ही फिल्मी दुनिया में आ गए हो। और हर तरीके के एक्सपीरियंस को आपको शब्दों में तो बयां करके नहीं बताया जा सकता है, क्योंकि ये एक्सपीरियंस जब तक आप खुद इसका जायका नहीं उठाओगे, इसका लुत्फ़ नहीं उठाओगे, आप इस एक्सपीरियंस को एक्चुअली में फ़ील नहीं कर सकते हो कि ये क्या शानदार एक्सपीरियंस है, कितना अच्छा एक्सपीरियंस है। And it is something that you can only once you experience it. तो इसी के साथ बोट ने पूरी फ़िल्म दुनिया को छोटे से शब्दों में दिखाया, छोटी सी ये राइड में दिखाया और इसी के साथ बाहर हम आ गए। ये राइड ख़त्म हुआ और ये बहुत ही शानदार राइड था। बाहर निकलने के बाद भी नज़ारा काफ़ी सुंदर था और बोट से उतरने के बाद बच्चे काफ़ी ज़्यादा फ़ोटोज़ ले रहे थे। मैं भी खुद रोक नहीं पाई खुद को फ़ोटो वीडियोज़ लेने के साथ। इसी के साथ बहुत तेज़ भूख लगी थी और यहाँ काफ़ी रेस्टोरेंट्स वगैरह थे, तो आ, खाने के लिए सोचना शुरू किया मैंने। बट यहाँ पे आ, जो मुझे चिकन पफ चाहिए था वो अवेलेबल नहीं था, तो दूसरे रेस्टोरेंट में गई। तो खाने के यहाँ काफ़ी ऑप्शंस है। यहाँ पे चिकन नगेट्स ऑर्डर किया और चिकन नगेट्स भी लाजवाब था, बट हाँ थोड़ा एक्सपेंसिव था यहाँ पे, क्योंकि जो रेट्स थे इनके वो थोड़ा प्राइजी थे, काफ़ी प्राइजी थे। सो ओवरऑल देखो ये चिकन नगेट्स 375 के कुछ छः पीसेस थे। So it was a quite expensive food over here. इसके बाद खाने के बाद मैं थोड़ा बहुत अपना वीडियो निकाली, क्योंकि ओबियसली ramojifilmcity आए हो और वीडियो ना निकाले ऐसा तो हो नहीं सकता। पता चला कि हमें दूसरा बस करना होगा, जो एक ओपन बस थी, जो अपने आप में बहुत ही प्यारी चीज़ थी मेरे लिए। बट वो बस की जो राइड होने वाली थी वो तीन घंटे की राइड होने वाली थी, तो मैंने सोचा कि तीन घंटे की राइड और सिर्फ चिकन नगेट से तो काम नहीं चलने वाला है, तो मैंने सोचा कि चलो कुछ खा लेते हैं फिर जाएंगे। तो अभी चिकन थाली ऑर्डर किया, वो भी प्राइजी था बट टेस्ट लाजवाब था इसका। इसी के साथ आगे बढ़ी दूसरे बस के लिए। यहाँ था बस स्टैंड, ये आप रेड कलर के ओपन बस देख सकते हो, इसमें आपको बैठना है और once the bus was fill आपको बैठने के बाद आपको पता चलेगा कि आपको ना आपके गाइड मिलेंगे जो कि आपको बताएँगे कि कैसे पूरा एंटायर फ़िल्म सिटी में कौन सी शूटिंग हुई है, कौन सा जगह क्या है तो ये सब आपको पता चलेगा। बट मैंने आ, तो ये जो तीन घंटे की राइड थी वो बहुत ही शानदार हो पाया क्योंकि हमारे जो गाइड थे आगे उन्होंने हर जगह का वर्णन इतने अच्छे शानदार तरीके से बताया। आप देख सकते हो माइक में आगे एक आदमी है कि कौन सी शूटिंग स्पॉट है, कौन कौन सा मूवी कब कहाँ पे शूट हुआ था, हर जगह का नाम बताया। ये एंजल ऑफ़ इसका भी कुछ कुछ नाम बताया। लोग काफ़ी फ़ोटोज़ ले रहे थे, वीडियोज़ ले रहे थे और खुद जानना पॉसिबल नहीं हो सकता है। तो ऐसे में यदि आपको कोई वहाँ का बताए प्रॉपर तो बेहतर लगता है कि आप उस चीज़ों को रेलिश कर पाते हो और बेहतर तरीके से इंजॉय कर पाते हो। तो यही मेरे साथ भी हुआ कि गाइड के रहते हुए ना चीज़ें कुछ भी एलियन नहीं लग रही थी, सब चीज़ें समझ में आ रही थी, पता भी चल रहा था कि कौन से सेट पे सिंघम की शूट हुई थी, कौन से सेट पे पुलिस स्टेशन बनता है, कहाँ रेलवे स्टेशन बनता है और इनफैक्ट सूर्यवंशम की बिल्डिंग दिखाई। तो ये ना काफ़ी अपने आप में रोमांचक एक्सपीरियंस होता है। अब बस हमारी रुकी और हमें ये भी पता चला कि इस दरमियान हमें तीन चार बसेस और बदलनी होगी। तो यहाँ पागल खाने का जो सीन होता है वो इधर हुआ है, बगल में पुलिस स्टेशन थे, वो सब हमने देखा। इसी के साथ बस को रोक दिया गया और सबसे पहले हमें दिखाया गया था कि ये देखो ये जो सेट है वो था पीछे का जेल था। इसी के साथ बस गई और हमें बताया गया कि तीन चार जगह हमें बसेस बदलनी होगी। और पहला हमें जो सेट के लिए बताया गया था वो था आ, हमें सबसे पहले एक रेलवे स्टेशन का सेट मिला था और वो वहाँ पे बस रोक दी गई थी। तो वहाँ पे क्या था कि रेलवे स्टेशन का सेट था और वहाँ पे आ, हमें थोड़ा टाइम मिला था कि हम जाएँ, एंजॉय करें, वहाँ रेलवे का जो भी फुटेज बनता है वो वहाँ पे बनाए। जितने भी आप देखते हो मूवीज़ में वहाँ वो शूट करते हैं ना हाईवेज़ के तो वो ना यही सारे रोड पे उन्होंने बताया कि दो जो भी कार्स वगैरह भागती है एक दूसरे के पीछे, वो इधर से ही भागती है। वैसे तो बहुत मज़ा आ रहा था और क्योंकि बस खुली थी, ओपन थी तो सफोकेशन नहीं हो रहा था। वाई सो तीन घंटे का जो राइड है वो आप ऐसे बस में करो तो मन मचल जाता है। सो इतनी ओपन एरी जो बस था, इस वजह से पॉसिबल हो रही थी कि आप जर्नी को रेलिश कर सको, आप इंजॉय कर सको। तो इसी के साथ इन्होंने हमें ढेर ईटीवी का आप देख सकते हो ईटीवी का वहाँ पे स्टूडियो था और काफ़ी सारी पूरी की पूरी Ramoji Film City आप मान लो कि एक तरीके का बहुत बड़ी स्टूडियो है। यहाँ कौन सा मूवी शूट नहीं हो सकता है, ये सोचने वाली बात थी। हर तरीके का फुटेज, चाहे आपको कोई मंदिर चाहिए तो मंदिर है, तो यहाँ इनफैक्ट ताजमहल का रेप्लिका, गुरुद्वारे का रेप्लिका, हर जगह का। मैं भी सोचती थी कि मूवी में जब जाते हैं तो इनके लिए गुरुद्वारा पूरा कैसे खाली हो जाता है। तो भाई अब समझ में आया, गुरुद्वारा खाली नहीं होता है, यहाँ सेटअप्स होते हैं, एकदम उनका रेप्लिका होता है जहाँ पे ये बनाते हैं। तो आप देख सकते हो कि इतनी सारी बिल्डिंग्स आगे आपने देखा होगा ताजमहल का भी रिप्लिका बनी हुई है, हर जगह का रेप्लिका बना हुआ है। तो यहाँ बहुत कन्वीनियंटली पता चला कि कैसे मूविंग की एक शूटिंग होती है। और इसी के साथ हमारी जो बस थी वो आगे बढ़ती गई और हमारे गाइड साहब ने हर चीज़ों का बहुत ही बढ़िया तरीके से, बहुत ही उम्दा तरीके से उनका एक्सप्लेनेशन किया और हम आगे बढ़ते गए।
आसपास से का जो नज़ारा था उससे तो पता चल ही रहा था कि कितनी ज़्यादा शूटिंग हुई होगी Ramoji Film City में। और साथ साथ Ramoji Film City में आके ही मुझे पता चला कि Ramoji Film City को गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी इसका नाम दर्ज किया गया है, जो कि अपने आप में काफ़ी कमाल की बात है, है ना। तो बस आगे चलती गई और ये एक्सपीरियंस में सबसे पहला हमारा स्टॉपेज आया, वो था भागवतम का स्टूडियो। तो भागवतम का स्टूडियो का क्या था, यहाँ जितनी भी रामायण महाभारत की पूरी भागवत की जो शूटिंग हुई है वो यहीं पे हुई है। यहाँ का अंदर का जो एंटायर स्टूडियो था, जो भी दृश्य था, जो भी सेटअप था, इतना अद्भुत, इतना शानदार, इतना भव्य था, जिसे देखते ही आपका मन प्रसन्न हो जाएगा और पता चलेगा कि वाह, इंसानों ने कितनी अमेजिंग रेप्लिका बनाई हुई है।
तो इसी के साथ भागवतम को देखा और रील हो या रियल, ऐसा फील हुआ कि कितना अच्छा सेट आ गई हूँ। और फिर इसी के साथ दूसरे बस के लिए मैं चली, क्योंकि हमें तीन चार बसेस में बैठना था तो दूसरे बस में गई, वहाँ पे बैठी और हम आगे बढ़े अपने दूसरे नज़ारे के लिए, कि दूसरे स्टॉपेज के लिए। बैठने के साथ वापस हमारे गाइड साहब ने सारी बातें बताना शुरू किया और अभी बहुत ही जल्द हमारा दूसरा स्टॉपेज आ गया जो कि एक रेलवे स्टेशन का था और यहाँ पे मैंने <laughs> बहुत ही वियर्ड स्टूपिड अपने एक्टिंग स्किल्स दिखाए और मुझे क्या करना था मुझे खुद नहीं समझ आया। मैं क्या कर रही थी, मैं हंस रही थी, मैं रो रही थी, मैं क्या करना चाह रही थी मुझे खुद नहीं पता। मैंने कुछ कुछ फुटेज लिए पर जो भी है बहुत इंजॉय किया। मैं क्या दिखाना चाह रही हूँ मुझे खुद नहीं समझ आ रहा है, but it was very enjoying, बहुत ही एंटरटेनिंग। इसी के साथ भूख भी लग रही थी और यहाँ गर्मी बहुत ज़्यादा था तो मैंने डिसाइड किया कि बाल बांध लूँ और फिर तीसरे बस का वेट करने में।
इसी के साथ मैं अगले बस के इंतज़ार में बैठ गई, बालों को बांध लिया, गर्मी बहुत लग रही थी। अब मिलते हैं आपसे पार्ट टू में। I hope आपने ये वीडियो को एंजॉय किया एंड आप ज़रूर आए यहाँ।